हेलो गाईज नमस्कार मैं संदीब कुमार शुक्ला स्वागत करता हूँ आपका संदीब सर जी के में मैं अपने दिल का तेरे दिल से करार कर दूँ मतलब बॉंट साइन कर लूँ मैं अपने दिल का तेरे दिल से करार कर लूँ दे इजाजत तो प्यार का इजहार कर लूँ बिल्कुल मुहबद भुत तगड़ी वाली चलिये मतलब दोनों तरह से लुहागरा में ठीक है और इजहार कैसे करूँगा इजहार करने का तरीका इजहार करने का तरीका गौर किजएगा आप भी ऊशीजोट करेगा आप sucks क्या बोल शांती मेरे संग घ़ुमे चाइगी जीवणया wonderful करेगी और क्या है कैसे बोल कि इजहार कर रहे हैं प्यार का किस से शांती से कि बोल सांती मेरे संग गहुमेगी, रहेगी, जिवन्यापन करेगी, अब वो क्या बोलती है, जवाब का इंतजार रहेगा, clear, चलिए, तो इससे दो खाम हो गए, एक तो हमने प्यार के जहार कर लिया, और दूसरा, आर्टिकल 19 का सारे के सारे पॉइंट हमने याद कर लिया, सिर्फ कैसे, बोल सांती संग में घुमेगी, रहेगी, जिवन्यापन करेगी, अगर यह लाइन याद है, तो बात खातम पैसा हजम, यह लिजे, बोल शांती संग में घुमेगी, रहेगी, जिवन्यापन करेगी, एक अंडर लाइन यहाँ पर मारिए, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, एक यहां पर और एक यहां पर जहें बंदू आएंगे च्छीप आगें कि तरीका क्या है बोल सांती संग में घुमेगी रहेगी जीवन्यापन करेगी रेडी है तो बता है पहला हो जाए कि बोल मतलब होता है बोलना बोलने की आजादी दूसरा होता शान्ती शान्ती के मतलब यहां पर है शान्तिपूर तरीके से इकठा होना पीसफुली पीपल गैदरिंग शान्तिपूर तरीके से इकठे होने की आजादी आप सांतिपूर तरीके से आप कहीं पर एक अठा हो सकते हैं जिसा होता अंदोलम बगारा होता उस टाइब का तीसरा संग तेरे संग संग आया मेरी प्यारों ख्वाबों का मेला हैं तो संग से हो जाएगा संग बनाना संग मतलब संग यूनियन बनाना संग बनाना यूनियन बनाना नेक्ट घोमेगी घोमेगी मतलब घोमना विचरन करना ट्रेवल करना देश के अंदर की बाद चल रही है नेक्ट रहेगी मतलब रहना निवास करना घर बनाना जीवन्यापन जीवन्यापन करना व्यापार करना छे बातें एक लाइन से खतम हो गई, क्लियर है, बोल शांती, संग में घुमेगी, रहेगी और जीवन अपन करेगी, अगर इतना याद हो गया, तो पस हो गया खतम बात, पहला पॉइंट क्या था, बोल, बोल मतलब आर्टिकल नाइंटीन वन ए, आर्टिकल नाइंटीन वन बोलने की आजादी, freedom of speech, आर्टिकल नाइंटीन वन बी, सांतिपूर तरीके से इकठा होने के आजादी, सांतिपूर तरीके से आप इकठा हो सकते हैं, people gathering, peacefully, ये है आर्टिकल नाइंटीन वन सी, संग, संग बनाना, union बनाना, नेक्स्ट आर्टिकल नाइंटीन वन डी, घूमना, travel करना, देश की बांडरी के अंदर, आर्टिकल नाइंटीन वन ए, रहना, निवास और आर्टिकल नाइंटीन वन, जी, जी वन यापन करना, रोजगार करना, व्यापार करना, ए के बाद जी आ रहा है आप बोलों के सार आर्टिकल 19.1.F कहां गया इसके बारे मैं अलग सी वीडियो बना दूँगा कि ये गया कहां अभी तो सिर्फित तन्यात का लीजे कि 44th amendment 44.7 सम्विधान संसोधन किया गया 1978 में आधनी मुराजी दिसाई प्रधान मंत्री थे और इस आर्टिकल को हटा के आर्टिकल 300A में रख दिया गया 300A क्लियर चले मुझो मीध है याद हो गया होगा आर्टिकल 19 अनुछेद 19 में 6 पॉइंट आते हैं बोलीने क्या जादी शांति पोल तरीके से कठा होना peacefully gathering people संग बनाना union बनाना घोमना ट्रेवल करना रहना निवास करन और जीवन आपन करना 19 1 A B C D E और जी क्लियर है मुझो मीध है याद हो क्या होगा इस तरीके से आप प्यार के जहार भी कर सकते हैं किसी से और अगर वो मना करें यह डांटे तो आप बोलना देखो मैं तुम्हें fundamental light सिखा रहा था तिस मतलब एक पंध दो काज मना कर देगी तो बूल देना fundamental light सिखा रहा था और हां कर देगी तो फ़र तो बात ही नहीं फिर तो टेंसर निफ्री है उस वाथ बाद में इसको सीखा देना क्लियर बाई